तो सबसे पहले मेरे सभी सगाजनों को मेरा सेवा जोहार। जय सेवा, जय गोंडवाना, जय बड़ा देव। मेरा नाम है भरत पंद्राम और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Bharat Pandram official. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 750 क्या है, गोंडी धर्म में 750 का मतलब क्या होता है। पूरी विस्तार से आपको इस वीडियो में जानकारी देखने को मिलेगी। आप देखेंगे कि 750 का अर्थ क्या होता है, है ना, इसका महत्व क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उससे पहले गोंडी धर्म में 750 का महत्व के बारे में जानने से पहले हमारे जो सगाजन होते हैं 750 के बारे में पता होना चाहिए उन सबको। अगर आप गोंड हो तो आपको अगर कोई पूछ लिया तो आपको जवाब पता होना चाहिए। कई बार दूसरे समाज के लोग भी हमसे पूछ लिया करते कि भाई ये 750 का अर्थ क्या होता है, है ना। तो आप उसे आसानी से समझा सकते हैं कि 750 का मतलब क्या होता है। तो चलिए अपन जानते हैं विस्तार से 750 के बारे में। 750 में जो पहला सात अंक होता है वह हमारे शरीर के आत्मगुणों को दर्शाता है, मतलब कि आत्मा के गुणों को दर्शाता है। सुख, ज्ञान, पवित्र, प्रेम, शांति, आनंद और शक्ति, जो ये सात आत्मा के गुण हैं इसी को वह दर्शाता है। तो जो दूसरा अंक होता है पाँच, यह पाँच का मतलब शरीर के पांच तत्व से है। शरीर के पांच तत्व जिससे जीवन बना हुआ है, इसके बिना जीवन असंभव है। आकाश, पृथ्वी, पानी, अग्नि और वायु, ये जो पांच तत्व हैं इन्हीं को वह दर्शाता है। शून्य, शून्य का मतलब होता है निराकार। जैसा कि हमारे प्रकृति का कोई आकार नहीं है, वह अजर अमर एवं निराकार है, जिसका कोई आकार नहीं उसे बोलते क्या बोलते निराकार। प्रकृति से हमारा जीवन जुड़ा हुआ है, इसलिए हम प्रकृति को हम पूजते थे, पूजते हैं और पूजते रहेंगे। आप देखें अगर कि सात, पाँच और जीरो को जोड़ें तो आता है, इसको टोटल करने पर बारह आता है। जैसे कि हमारे गोंडी गण जीवों में बारह देव तक के होते हैं, जैसे एक देव, दो देव, तीन देव, इस तरह से होते बारह देव तक। और उनके गोत्रों की संख्या कितनी होती है, सात सौ पचास। एक से सात देव तक के सौ सौ गोत्र होते हैं, आठ से बारह तक के दस दस गोत्र होते हैं। अगर इन सबको जोड़ दिया जाए तो कितना आता है, सात सौ पचास। तो यह थी जानकारी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय सेवा, जय गोंडवाना, जय बड़ा देव। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार।